नमस्कार, Lead India के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Advocate सुभाष सिंह। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि child adoption कैसे होता है, पूरा प्रोसेस बताऊंगा। ये भी बताऊंगा कि कई बार ऐसा होता है कि मदर है, उनका अपना बच्चा है और डिवोर्स हो गया, उसके बाद से किसी और पर्सन से शादी होती है, तो अपने बच्चे को कैसे सेकेंड हस्बैंड को एडॉप्ट करवाएं, ये भी एक बहुत लोगों के मन में उलझन होता है। इजी प्रोसेस क्या होता है, मैं वीडियो के आखिरी में मैं आपको बताऊंगा इजी प्रोसेस भी। पहले आपको मैं एक बेसिक adoption का जो प्रोसेस होता है, लॉ क्या कहता है, वो मैं आपको जल्दी से एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिए, हमारे देश में adoption के लिए जो लॉज है वो Hindu adoption and maintenance act nineteen fifty six है। मैं इसकी बात कर रहा हूं, 1956 है। Hindu, Buddhist, Jain and Sikhs are legalise under this section, under this act. और इसके अलावा जो दूसरा है वो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 है। अच्छा, इस प्रोसेस को जो रेगुलेट करती है उस बॉडी का नाम है CARA, इसको बोलते हैं सेंट्रल एडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी। और आप ये देख रहे होंगे central adoption resource authority CARA, part of ministry of women and child department से होते हैं ये, जो मिनिस्ट्री आप जानते हैं कि ministry of women and child care है अपने देश में ऑलरेडी। Who can adopt, अब सबसे बड़ा बात यह है कि कौन बच्चे को अडॉप्ट कर सकता है। सबसे पहला जो पर्सन है वो हिंदू होने चाहिए, दूसरा मैरिड अनमैरिड पर्सन अडॉप्ट कर सकते हैं, और तीसरा ही और सी नॉट ऑलरेडी अडॉप्टेड। मान लीजिए आप खुद ही अडॉप्टेड पर्सन हैं किसी और के, तो आपको अडॉप्ट करने का कोई राइट नहीं है। अब इसके बाद से आता है आगे कि इसकी क्या एलिजिबिलिटी होती है और क्या प्रोसेस होता है। तो देखिए, सबसे पहला चीज कि यदि एलिजिबिलिटी ऑफ मेल, अगर मेल पर्सन अडॉप्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहला जो एलिजिबिलिटी ये होता है कि अगर मेल को अडॉप्ट करना है तो साउंड माइंड होना चाहिए, और वाइफ है तो वाइफ का कंसेंट लेना जरूरी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। सेकेंड चीज यही, अगर मैं फीमेल के लिए बात करूं तो फीमेल के लिए भी यही है कि फीमेल भी मेजर होना चाहिए, माइनर नहीं होना चाहिए, और साउंडफुल होना चाहिए, कोई ऐसी चीज नहीं होना चाहिए कि टेक केयर नहीं कर सकती। और दूसरा चीज ये है कि अगर हस्बैंड है तो हस्बैंड का कंसेंट चाहिए, और अनमैरिड वुमेन भी अडॉप्ट कर सकती है किसी भी बच्चे को, अनमैरिड वुमेन भी अडॉप्ट कर सकते हैं, ये विशेष बात है। एडॉप्शन ऑफ सन, अगर आपको कोई बेटे को अडॉप्ट करना है तो adoptive mother father should not have son, grandson, grand great grandson. जो भी मदर या फादर अडॉप्ट कर रहे हैं उनके बच्चे या ग्रैंडसन या ग्रेट ग्रैंडसन नहीं होने चाहिए। अब आता है एडॉप्शन ऑफ डॉटर। अगर डॉटर का एडॉप्शन करना है तो जो एडॉप्टिव फादर मदर हैं उनके पास में डॉटर नहीं होना चाहिए या ग्रैंड डॉटर नहीं होना चाहिए। फिर नेक्स्ट आता है कि adoption of female child by male, adoption of female child by male. तो इसमें यह है कि जो भी एडॉप्टिव फादर है और जो बच्चा है उनके बीच का एज गैप 21 इयर्स का होना चाहिए। और adoptive male child by female अगर करना है तो सेम चीज है कि जो मदर एडॉप्ट कर रही हैं उनके बीच में और जो बच्चा है उसके बीच में 21 साल का फर्क होना चाहिए। तो ये मैंने आपको बेसिक एक प्रोविजन बता दिया कि कैसे adoption होता है। अब मान लीजिए कि डिवोर्स का केस है, डिवोर्स हो चुका है, आप सिंगल मदर अब हो चुकी हैं, डिवोर्स के बाद से आप, आपका एक बच्चा है, आप किसी और से शादी करने जा रही हैं, तो adoption के लिए अगर आप जाएंगी इंक्वायरी करने के लिए तो कई लोग अलग-अलग तरीके से बताते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि आपको कोर्ट में जाना होगा, 2 महीने का प्रोसेस, 4 महीने का प्रोसेस, बहुत सारे प्रोसेस बत-, ब-, बताते हैं। हालांकि कुछ ऐसे जगह है जैसे दिल्ली है, गाजियाबाद है, यहाँ पे adoption इजीली हो जाता है। और अगर आप हमारी वेबसाइट Lead India dot law पर जाएंगे तो वहाँ पे कुछ, अ, क्लाइंट्स के टेस्टिमोनियल भी आपको मिल जाएंगे जिन्होंने adoption कराया है, उन्होंने अपना एक्सपीरियंस भी शेयर किया हुआ है। तो adoption का प्रोसेस एक दिन में भी पॉसिबल है, एक दिन में भी पहले से अगर अपॉइंटमेंट लेकर के सही तरीके से कराया जाए तो एक दिन में भी adoption किया जा सकता है। विशेष जानकारी के लिए कॉल कर सकते हैं double eight double zero triple four triple five पर या हमारी वेबसाइट Lead India dot law पर विजिट भी करें। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.